फ्रेंड्स, पानी में हम डालेंगे 1 टेबल स्पून तेल, ऑयल डालेंगे और इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच नमक। और अब हम इसमें डालेंगे 110 ग्राम नूडल्स। ये अब बॉयल करेंगे हम, तो ये डाल दें इसमें तेल में, पानी में सॉरी, बॉयल करें नूडल्स को पानी में। तो इसे अब हम चलते हैं सब्जियां, तो इसमें डालें 2 से 3 बड़े चम्मच तेल। इसमें डालें 1 लहसुन की जवें और 1 हरी मिर्च। 2 से 3 टेबलस्पून तेल। लहसुन और हरी मिर्च को पका लेंगे हम तेल में, थोड़ा सा थोड़ा सा तेल में लहसुन और हरी मिर्च को पका लें, भून लें इसको। अब हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियों में मैंने लिया है 1/4 कप गाजर, 1/4 cup broccoli, 1/4 cup onion, 1/4 cup Shimla मिर्च। सारी सब्जियां 1/4 कप है, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, ब्रोकली। आप ब्रोकली के बजाय बंद गोभी भी इस्तेमाल कर सकते हो। सब्जियां आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो सब्जियों को हम हाई फ्लेम पे भून लेंगे और दूसरे पैन पे, दूसरे चूल्हे पे नूडल्स बॉयल हो रही हैं। इसमें डालेंगे ½ टी स्पून नमक। अब हम इसमें डालेंगे 1 teaspoon schezwan sauce, 1 table spoon ketchup। इसमें डालेंगे अब 1 टीस्पून ग्रीन चिली सॉस। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून vinegar और अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस 1 टीस्पून। सब सारी सॉसेस को इसे मिलाएंगे। 1 से 2 मिनट इसको पकाएंगे। फ्लेम लो कर दें ताकि सब्जियां और सॉसेस जलें नहीं। लो फ्लेम पे इसे थोड़ा भून लें। नूडल्स को अब छान लेते हैं, बॉयल हो गई हैं। नूडल्स को मैंने हाई फ्लेम पे बॉयल किया है, इसीलिए जल्दी बॉयल हो गई हैं। तो अब ये नूडल्स बॉयल हो गई हैं। अब हम इसे डालेंगे डायरेक्ट सब्जियों में। तो चलते हैं सब्जियों की तरफ। ये नूडल्स डाल दें सब्जियों में और अच्छे से मिक्सिंग करें। टॉस कर सकते हैं तो टॉस करें, वरना मेरी तरह अच्छे से मिक्सिंग करें। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें सब्जियों और नूडल्स को। फ्लेम को लो रखें ताकि कोई भी चीज़ जल ना जाए और फ्लेवर अच्छा आएगा, क्योंकि हमने नमक नूडल्स में भी डाला था और सब्जियों में भी डाला था, तो टेस्ट भी अच्छा आएगा और ये दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगेंगी, कलरफुल। गाजर, शिमला मिर्च, ब्रोकली की वजह से। तो ऐसे ये मिक्स कर लें। अब हम इसे प्लेट में सर्व करते हैं। आप चाहें तो chowmein को वेज मंचूरियन या चिली पनीर के साथ सर्व कर सकते हैं। उसकी रेसिपी है मेरे चैनल पे। chowmein चिली पनीर या veg chowmein के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के।